देखो, हम लोगों की जो लास्ट क्लास हुई थी, उस लास्ट क्लास में हम लोगों ने हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के विभिन्न प्रकारों के बारे में पढ़ा। Food industry, textile industry, antibiotics या फिर मेडिसिनल इंडस्ट्री, कहाँ कहाँ वो किस तरीके से यूज़ में आ रहे हैं उनके बारे में पढ़ा। अब इन्हीं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का हमारी मेडिसिनल फूड इंडस्ट्री के अलावा अब हमारी फ्यूल इंडस्ट्री में भी काम होता है और ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारी fuel industry as well as हमारे नेचर में पैदा होने वाले पोल्यूशन इनको तक कंट्रोल करने में हमारी हेल्प करते हैं। ये टॉपिक आज का हमारे इन मुद्दों पे बातचीत करने वाला है। सोच के थोड़ा अजीब लगता होगा कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म किस तरीके से पोल्यूशन कंट्रोल करेगा, बट यस, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी पोल्यूशन कंट्रोल करता है। कैसे कैसे पोल्यूशंस? देखो, पोल्यूशंस अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं आपको अभी या किताब आपको अभी जो पोल्यूशन बता रही है सिर्फ वही पोल्यूशन आपके सिलेबस में है और बाकी पोल्यूशन तो आपके सिलेबस में है ही नहीं, ऐसा नहीं होता। पोल्यूशन विभिन्न विभिन्न प्रकार के होते हैं। Air pollution, water pollution, soil pollution, फलाना पोल्यूशन, ढिमकाना पोल्यूशन। बट हम हमारे सिलेबस में अभी कुछ मेजर टाइप के पोल्यूशंस के साथ डील करेंगे, जैसे कि सॉलिड वेस्ट, मेडिकल यानी कि हॉस्पिटल से निकलने वाले सिरिंजेस, ग्लव्स, खाली दवाइयों के मतलब इंजेक्शन की शीशियाँ, रैपर्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जिन्हें हम बायोमेडिकल वेस्ट कहते हैं। या फिर हमारे घरों से निकलने वाला कचरा, हम जो अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं उन चीज़ों के बारे में। दूसरा, हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सीवेज की। सीवेज यानी कि गटर, गटर, नाला, इनमें जो बहता है पानी, उसके से संबंधित। ये दो पोल्यूटेंट हम लोग आज के हमारे टॉपिक में मेनली डिस्कस करने जा रहे हैं। बाकी कंट्रीज़ का मुझे नहीं पता, बट इंडिया में हम तो बहुत अच्छे से जानते हैं कि धीरे-धीरे हमारी जो पॉपुलेशन है भाई वो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो ऑब्वियस है कि हम लोगों का हर दिन जो कचरा उत्पादन है, ठीक है, सॉलिड वेस्ट, वो भी इंक्रीज हो रहा है। प्लस हम लोगों का जो सीवेज वेस्ट है वो भी इंक्रीज हो रहा है। अभी जो सॉलिड वेस्ट है और ये जो आप लोगों का सीवेज वेस्ट है, जो ये जिस क्वांटिटी में ये, या मैं कहूँ ना जिस स्पीड में ये इंक्रीज हो रहा है, उस स्पीड में ये डिग्रेड नहीं हो रहा है। मतलब अगर आप दो दिन के लिए केले के छिलके को बाहर ऐसा फेंक देंगे, ठीक है, बाहर खुले आसमान के नीचे, तो तीसरे चौथे दिन अगर आप जाके देखेंगे तो धीरे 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 केले का छिलका सड़ने लगेगा।
और आफ्टर वन वीक अगर आप जाके देखेंगे तो जिस जगह पे आपने केले का छिलका डाला था ना, वहाँ से केले का छिलका गायब हो गया होगा, क्योंकि वो पर्टिकुलर सब्सटेंस कंप्लीटली डिकम्पोज हो गया और कंप्लीटली डिकम्पोज होकर वापस से मिट्टी में अपने मिल गया। समझ में आ रही है बात? लेकिन अभी हम जिस वेस्ट की बात कर रहे हैं that is solid waste, and हम जिस बात की बात कर रहे हैं जैसे कि सीवेज वेस्ट, ये हमारे देश में छोड़ो वर्ल्ड वाइड में जैसे जैसे जिस स्पीड में ये इंक्रीज हो रहा है, ये उस स्पीड में डिग्रेड नहीं होता, ये एक्यूमुलेट हो रहा है, जमा होते जा रहा है। और अगर मान लेते हैं किसी भी प्रकार का पॉल्यूटेंट हमारे एनवायरनमेंट में जमा होते जाता है तो वो पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट हमारे लिए हर तरीके से टॉक्सिक होता है, ठीक है। तो अब एक्चुअली हमारी जो रिसर्च है वो इस डायरेक्शन में मूव करने लगी है कि आखिर ऐसे माइक्रोब्स लोगों को ढूंढा जाए जो इस तरीके के वेस्ट को एक्यूमुलेट ना होने दें, इन्हें केले के छिलके के जैसे वो खा जाएँ, डिग्रेड कर दें। हमें लगेगा कि अरे क्या ऐसा कर पाना क्या सही में पॉसिबल है? तो यस, ऐसा कर पाना हमारे लिए सही में पॉसिबल है, ठीक है। कुछ ऐसे हमारे पास माइक्रोब्स होते हैं जो माइक्रोब्स हम लोगों के एनवायरनमेंट को क्लीन करने में हमारी मदद करते हैं, हमारे एनवायरनमेंट के अंदर से इन पर्टिकुलर चीज़ों को डिग्रेड करने में हमारी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। जैसे कि कुछ माइक्रोब्स के बारे में आपकी बुक में यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे इस पर्टिकुलर पैराग्राफ को आप पढ़ेंगे, यहाँ पे बातचीत की गई है ऑयल स्पिलेज की। अब ये ऑयल स्पिलेज क्या है, देखो समुद्र में बहुत सारे जहाज आप लोगों के चलते हैं। ड्यू टू सम एक्सीडेंट कई बार क्या हो जाता है, ये जो जहाज होते हैं उलट जाते हैं, पलट जाते हैं, इनके अंदर का जो पेट्रोल होता है, डीजल होता है या जो भी चीज़ें होती हैं वो लीक आउट हो जाती हैं, है ना, ये लीक आउट हो जाती हैं और समुद्र में फैल जाती हैं। इसे कहते हैं स्पिलेज, स्पिलिंग ऑफ ऑयल। अब जो ऑयल होता है, जैसा कि तुम जानते हो, नहीं भी जानते हो तो घर में ये एक छोटी सी प्यारी सी एक्टिविटी आप करके देख सकते हैं कि जब आप पानी के ऊपर तेल रख देंगे तो तेल पानी के साथ मिक्स नहीं होता है, तेल पानी के ऊपर जमा हो जाता है। तो वैसे अगर कभी समुद्र में बाय एक्सीडेंट अगर मान के चलिए इस तरीके से पेट्रोल वगैरह गिर जाए तो वो पेट्रोल वगैरह क्या हो जाता है, वहाँ ऊपर उसकी जो टॉप लेयर होती है ना, उसकी टॉप लेयर पे पानी के ऊपर वो जमा हो जाता है। तो क्या हो गया मैडम, जमा ही तो हुआ है, इससे नुकसान है, सनलाइट को ब्लॉक करता है, हमारे समुद्र के पानी के अंदर ऑक्सीजन एयर के सप्लाई को हिंडर करता है, जिसकी वजह से हमारी जो एक्वेटिक लाइफ है समुद्र के अंदर उनको हानि पहुँचती है और वो लोग इसका शिकार हो जाते हैं और बेचारे मर जाते हैं। प्लस जो पर्टिकुलर पेट्रोल केमिकल गिरा है उसमें बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं। अगर कोई मछली या कोई भी एक्वेटिक लाइफ उसको अपनी बॉडी के अंदर ले ले, क्योंकि मछली लोग कैसे ऑक्सीजन लेते हैं ये तो तुम्हें पता ही होगा, ये लोग पानी अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं थ्रू गिल्स। तो इनडायरेक्टली पानी को अगर ये अंदर ले रहे हैं तो पानी के अंदर मिला हुआ केमिकल भी इनकी बॉडी में जाता होगा, और जब केमिकल की क्वांटिटी सर्टेन लेवल से ज़्यादा हो जाती है तो ये मछलियाँ मर जाती हैं। तो हम नहीं चाहते कि इस तरीके का कोई भी डैमेज मछलियों को या एक्वेटिक लाइफ को पहुँचे। और इनडायरेक्टली पता है क्या, यही डैमेज घूम फिर कर तुम्हारे पास भी आ जाता है। हमारे पास कैसे आता है? अरे यार, इन्हीं मछलियों को तो मछुआरे पकड़ते हैं और इन्हीं को पकड़कर अगर हम खाएँगे तो बेसिकली यही केमिकल हमारी बॉडी में भी एक्यूमुलेट हो जाएगा। तो तुम बोलोगे कि मैडम आप निकाल क्यों नहीं रहे हो केमिकल को, इसको जमा क्यों कर रहे हो? मेरे हाथ में नहीं है या फिर किसी और के हाथ में नहीं है। इतना आसान नहीं होता है इन केमिकल्स को ऐसे ही निकाल देना। तो हम क्या करें? तो यहाँ पे देखो एक बहुत ही प्यारे बैक्टीरिया का जिक्र किया गया है, सूडोमोनास एंड एक्लैनोवोरैक्स बर्क्यूमिनिस। ये वो बैक्टीरिया हैं जो अगर मिक्स कर दिए जाए पानी के साथ तो इनके अंदर ये एबिलिटी होती है कि ये केमिकल्स, जैसे कि वन ऑफ द केमिकल का नाम दिया गया है, जो कि पिरीडीन जैसे केमिकल को भी खा जाते हैं और जो ऑयल स्पिल हुआ है समुद्र वगैरह के ऊपर उनको हटाने में हमारी मदद करते हैं। So therefore these bacterias are known as hydrocarbonoclastic bacteria H C B. ठीक है, क्योंकि इन बैक्टीरियाज का काम क्या होता है, इनका काम होता है कार्बन कंपाउंड्स के जो केमिकल्स हैं उन केमिकल्स को क्या कर देना, आपका तोड़ देना, और तोड़कर इनके अंदर से क्या बना लेना, कार्बन बना देना, ऑक्सीजन बना देना। कार्बन और ऑक्सीजन वापस से कन्वर्ट हो जाते हैं सी ओ टू और वाटर में। मतलब इनडायरेक्टली पानी के अंदर होता क्या है, जो केमिकल उसके अंदर मिक्स हो गया था उस मिक्स हुए केमिकल को ये बैक्टीरिया तोड़ देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं। ठीक है, किसमें, सी ओ टू एंड वाटर में। और ना तो सी ओ टू हमारे लिए एक्वेटिक लाइफ के लिए हार्मफुल है, क्योंकि वो सी ओ टू किसी तरीके से एनवायरनमेंट में वापस भी चला जाता है, एंड वाटर तो वैसे भी हार्मफुल नहीं है। तो ये काम करते हैं। सोचो ये बैक्टीरिया कितने अच्छे बैक्टीरियाज हैं, है ना, जो ऑयल स्पिल में हमारी हेल्प करते हैं। तो यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एग्जाम्पल बताइए ऐसे बैक्टीरियाज का जो इस प्रोसेस में आपकी हेल्प करते हैं। यहाँ से आपको पूछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है what what is H C B, तो आपको प्रॉपर तरीके से डिफाइन करना है। H C B are those bacterias which decomposes the hydrocarbons and bring about the reaction of carbon and oxygen, full stop. CO2 and water is formed in this process. ठीक है, और बाजू में देखो आपको इस टाइप के एच सी बी नामक इस बैक्टीरिया की एक फ़ोटो भी दी हुई है। तो जैसा कि मैं तुम्हें हजारों बार बता चुकी हूँ कि अगर पेपर में मुझे तुम्हारा एग्ज़ाम लेना होता तो मैं तुम्हारे पता है क्वेश्चन किस तरीके से बनाती, इसी तरीके से फ़ोटो बना बना के मैं आपको दे देती और बोलती कि आइडेंटिफाई करिए ये कौन है, कौन है, कौन है। फिर आपका काम होता आइडेंटिफाई करना, और फिर जब आप आइडेंटिफाई कर लेते तो फिर मैं आपसे उसी क्वेश्चन में एक और सब पार्ट पूछती कि बताइए इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया का क्या यूज़ है, तो फिर आप उसका यूज़ भी लिख देते। तो इस तरीके से टू मार्क का क्वेश्चन तैयार हो जाता। पहला क्वेश्चन तैयार हो जाता आइडेंटिफाई करने का, और दूसरा क्वेश्चन तैयार हो जाता उसका क्या करने का, यूज़ लिखने का। ठीक है, अगर मुझे पेपर फॉर्म करना होता तो मैं डिफाइन, गिव टू एग्जाम्पल, इस तरीके से क्वेश्चन ना तैयार करके इस तरीके से फोटोज के फॉर्म में क्वेश्चन पेपर को रेडी करती। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखो क्या बोला गया है इसमें। इसमें बोला गया है कि ऑयल स्पिलेज के अलावा एक और बहुत ही ज़्यादा गंभीर समस्या हमारे एनवायरनमेंट में है। इसको लेकर तो खैर तुम भी बहुत कुछ पढ़े हो, बहुत कुछ जानते हो, वो है प्लास्टिक। अब देखो मार्केट में ना दो प्रकार के प्लास्टिक आते हैं। एक ऐसे प्लास्टिक जिन्हें आप रिसाइकल कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। एक ऐसे प्लास्टिक्स जिन्हें आप रिसाइकल नहीं कर सकते, बताओ कितनी बुरी बात है। जिन्हें आप रिसाइकल कर सकते हो, चलिए खैर वो तो अलग-अलग पर्पस में रिसाइकल होकर फिर मार्केट में वापस आ जाएँगे, पर जिन्हें आप रिसाइकल नहीं कर सकते वो प्लास्टिक इसी तरीके से आपके एनवायरनमेंट में, आपके नेचर में करोड़ों वर्ष तक पड़े रहेंगे। धूप, मिट्टी, पानी, ठंडी, गर्मी, बरसात, उससे उसको कुछ नहीं होगा। और समय के साथ साथ जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है, जैसे जैसे इंसान का प्लास्टिक करने का, यूज़ करने का इंक्रीमेंट हो रहा है, धीरे धीरे इनका पोल्यूशन भी बढ़ता जाएगा। तो ऐसे प्लास्टिक हमारे नेचर में सिर्फ एक्यूमुलेट होते जा रहे हैं। तो एक्चुअली में अभी बहुत ज़्यादा इस चीज़ की डिमांड बढ़ रही है कि ऐसे प्लास्टिक जिन्हें चलो आप रिसाइकल नहीं कर सकते, क्योंकि पॉसिबल नहीं हो पाता है हर चीज़ को रिसाइकल कर पाना ड्यू टू सम रीजंस, जो कि आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे पॉलीमर चैप्टर में, कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो लेकिन यार अगर आप रिसाइकल ही नहीं कर पाओगे तो फिर आप उसको मतलब तो पोल्यूशन बन जाएगा, फिर क्या करें। तो लोगों ने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा प्लास्टिक बनाया जाए, मतलब प्लास्टिक बनाने में कुछ ऐसे केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाए जिन्हें माइक्रोब खा सके।
जिस तरीके से माइक्रोब केले को डिकम्पोज कर सकता है, जिस तरीके से माइक्रोब उस समुद्र में फैले हुए केमिकल को खा सकता है, तो वैसे ही ये पर्टिकुलर माइक्रोब हम लोगों के प्लास्टिक को भी खा सके। तो ऐसे कुछ प्लास्टिक्स को खाने वाले माइक्रोब्स के नाम आपके सिलेबस में दिए हुए हैं, जैसे कि विब्रियो, इडिनोला, सिक्नाइसिस, है ना। लेकिन ये पर्टिकुलर माइक्रोब हर प्लास्टिक को नहीं खा सकता, ये उसी पर्टिकुलर प्लास्टिक को खा सकता है जो पीईटी यानी कि पॉलीइथिलीन टेरिथैलेट पॉलिस्टर नामक इस पर्टिकुलर केमिकल से बना हुआ है। पेपर में वन मार्क के क्वेश्चन के लिए आपको पूछा जा सकता है कि बताइए फुल फॉर्म क्या होता है, तो पेट का फुल फॉर्म ये होता है। वो घर में पालने वाला पेट नहीं, ये एक केमिकल का नाम है और ये उसका शॉर्ट फॉर्म है। अगर कोई पर्टिकुलर प्लास्टिक इस पर्टिकुलर केमिकल से बना है तो ये जो मैंने पर्पल कलर से अभी मार्क करके दिया है, ये पर्टिकुलर स्पीशीज उस प्लास्टिक को खा जाएँगे, उसको डिकम्पोज कर देंगे। वैसे ही कुछ फंजाई के भी आपको नाम दिए हुए हैं, जैसे कि एसिटिनोमाइसिटिस, स्ट्रेप्टोमाइसिस, नोकार्डिया, एसिटिनोप्लेन्स। ये वो पर्टिकुलर माइक्रोब्स के नाम दिए हैं जिनका काम होता है रबर को क्या करना, डिकम्पोज कर देना। तो अगेन पेपर में वन मार्क क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि ऐसे माइक्रोब का नाम बताइए जो रबर को डिकम्पोज कर रहा है, ऐसे माइक्रोब का नाम बताइए जो आप लोगों के प्लास्टिक को डिकम्पोज कर रहा है। तो ये जो एंटायर आपका पूरा का पूरा पैराग्राफ है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी पर्टिकुलर पैराग्राफ में चौथी चीज़ आप लोगों को एक दी हुई है एसिड रेन के बारे में। एसिड रेन के बारे में आपने लोअर क्लासेस में जब आपने एसिड बेस वाला चैप्टर पढ़ा होगा तब सुना होगा, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें एसिड बेस के बारे में, एसिड रेन के बारे में आइडिया है। तो देखो जब एसिड रेन होती है तो पानी का जो पीएच होता है, मतलब बारिश के पानी का जो पीएच होता है वो सात से कम हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, तो इसीलिए हम उसको एसिड रेन कहते हैं। अदरवाइज नॉर्मली पानी का जो पीएच है वो सात, साढ़े सात ऐसा होना चाहिए, बट वो सात से कम हो जाता है, इसीलिए उसको एसिड रेन कहते हैं। अब जब वो एसिड रेन अर्थ पे गिरती है, सॉइल में जाके गिरेगी तो सॉइल को भी एसिडिक बना देती है, पता है। वही एसिड रेन जाके वाटर बॉडीज में गिरती है तो जो वाटर बॉडीज है उनके पानी को भी एसिडिक बना लेती है, ठीक है। मतलब जहाँ जहाँ जाके वो गिरती है उन सारी जगहों को वो एसिडिक कर देती है। इवन अगर आपके कुछ ऐसी बिल्डिंग्स पे गिर रही है, ऐसे किसी ब्रिजेस पे गिर रही है, ऐसे कुछ ट्रेन्स वगैरह पे गिर रही है जिनकी बॉडी मेटल से बनी है, और हम जानते हैं कि मेटल और एसिड आपस में रिएक्ट करते हैं, तो उन दोनों के रिएक्शन की वजह से वो जो मेटल है वो भी खराब होने लगेगा। अब हम क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं कि हमारा जो मेटल है या कोई भी हमारी ऐसी चीज़ जो एसिड रेन से डैमेज हो रही है, वो डैमेज ना हो, है ना? तो ऐसे केस में हम लोगों ने हमारे एक बहुत ही प्यारे से क्या किए, बैक्टीरिया की खोज की, जिसका नाम है एसिडोफिलियम और दूसरा है एसिडोबैलस फेरिऑक्सीडिन। ये पर्टिकुलर बैक्टीरिया क्या करते हैं, आप लोगों के सॉइल पोल्यूशन को कंट्रोल करने का काम करते हैं, लेकिन कौन सी वाली सॉइल पोल्यूशन जो कि एसिड रेन से हुई है, ठीक है। तो यहाँ से आपको वन मार्क का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एसिड रेन से होने वाले सॉइल पोल्यूशन को रोकने के लिए आप बताइए कि आपने कौन से बैक्टीरियाज का इस्तेमाल किया। डन। उसके अलावा उसने ये भी बताया है कि कभी किसी रीजंस की वजह से हमारा जो अर्थ रहता है, हमारे अर्थ में, हमारी सॉइल में कुछ टॉक्सिक पोल्यूटेंट्स मिक्स हो जाते हैं। जैसे कुछ सालों पहले बहुत बड़ा केस हुआ था मैगी पर कि उसमें लेड की क्वांटिटी थी, वो भी ज़रूरत से ज़्यादा, ठीक है, जितना एक निर्धारित होना चाहिए उससे ज़्यादा थी। क्यों? क्योंकि अगर आप उसको एक्यूमुलेट करोगे तो वो आपकी बॉडी के लिए हार्मफुल रहेगी। तो वैसे ही हमारे अर्थ में जो ये यूरेनियम होता है, वैसे तो हमारे अर्थ के अंदर पाया जाता है, अर्थ से ही एक्सट्रैक्ट किया जाता है, बट अगर ये यूरेनियम हमारी वाटर बॉडीज़ के साथ मिक्स हो जाए, है ना, बराबर, ये यूरेनियम एटॉमिक पावर प्लांट से निकलकर अगर वाटर बॉडीज से मिक्स हो जाए और हम इसको अगर कंज्यूम करने लगें, ठीक है, इन the form of मतलब फ्रूट्स के अंदर चला जाए, वेजिटेबल्स के अंदर चला जाए या पानी के अंदर मिक्स हो जाए, तो ऑब्वियस है कि एक रेडियो एक्टिव है, आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अब ऐसा क्या किया जाए कि इस यूरेनियम सॉल्ट को हम हमारी अगर किसी वाटर बॉडी में या किसी सॉइल में अगर ये मिक्स हो भी गया है तो इसे कैसे हटाया जाए। तो इसके लिए हम लोगों ने अगेन एक बहुत ही प्यारे से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ढूंढा, जियोबैक्टर। ये जियोबैक्टर क्या करता है, आप लोगों के यूरेनियम सॉल्ट्स को कन्वर्ट कर देता है इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स में, मतलब फिर ये कभी भी पानी में डिसॉल्व नहीं होंगे। मतलब जैसे कई बार पानी के साथ कचरा आ जाता है, क्योंकि कचरा पानी में डिसॉल्व नहीं होता है तो हमें हमारी बड़ी-बड़ी आंखों से कचरा दिख जाता है, हम छन्नी से कचरे को छान लेते हैं। तो वैसे ही अगर आपने जियोबैक्टर नामक माइक्रो ऑर्गेनिज्म डाल दिया है, माइक्रोब डाल दिया है, तो इस यूरेनियम के सोल्यूबल सॉल्ट को वो इनसॉल्यूबल सॉल्ट में क्या कर देगा, कन्वर्ट कर देगा, सच that कि ये पानी में डिसॉल्व नहीं होगा और इस तरीके से हमारी बॉडी में जाने से क्या हो जाएगा, बच जाएगा।
ठीक है? तो अगर लेट से मुझे तुम्हारा एग्ज़ाम पेपर सेट करना होता तो पता है मैं कैसे एग्ज़ाम पेपर सेट करती? मैं इस जियोबैक्टर की आपको फ़ोटो दे देती, आपको पूछती आइडेंटिफाई this microbe, आप आइडेंटिफाई करके लिखते जियोबैक्टर, फिर मैं इसका पार्ट टू बनाती, इसका यूज़ लिखो, तो आप इसका यूज़ लिखते कि it convert the salt of uranium into insoluble salt, है ना। अच्छा, और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक कि क्या हो जाता, prevent those salt from mixing with ground water resources, ये इसका क्या है, एडवांटेज है, ठीक है, ये इसका क्या है, एडवांटेज या फिर यूज़ नंबर टू, दोनों ही आप लिख सकते हो। तो इस तरीके से मेरा क्या हो जाता, एक टू मार्क का क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता। मेरा एम भी कंप्लीट हो गया ये पता लगाने का कि आपको पता है कि ये एक जियोबैक्टर है, और मुझे ये भी पता चल गया कि हाँ आपको ये भी पता है कि इसका यूज़ क्या है। तो मैं इस चीज़ को इस तरीके से फ्रेम करती। तो इस पूरे एंटायर चैप्टर में जो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट पैराग्राफ लग रहा है वो यही है, पेज नंबर 84 और ये पेज नंबर 85 का, ठीक है। किस तरीके से मतलब माइक्रोब हमारे एनवायरनमेंट से पोल्यूटेंट को कम करने का काम करती हैं, ठीक है, किस तरीके से। फिर आगे और भी कुछ बातचीत की गई है, उनके बारे में भी हम बात करते हैं। जैसे कि जब खेती-बाड़ी होती है तो फसलों में छोटे-छोटे कीट मकोड़ लग जाते हैं जो फसल को बर्बाद करते हैं। उससे बचाने के लिए किसान इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह वगैरह जैसे केमिकल्स स्प्रे करते हैं ताकि वो अपनी खेती को इस कीट मकोड़ से क्या कर सकें, बचा सकें, बराबर। But during the process of spraying उनको खुद को भी हार्मफुल इफेक्ट्स झेलने पड़ते हैं, क्योंकि नॉस्ट्रल्स के वाया, माउथ के वाया वो केमिकल उनकी बॉडी में जाता है। प्लस आप जब उस केमिकल को स्प्रे करते हो तो केमिकल मिट्टी में मिक्स होता है, सॉइल पोल्यूशन होता है। प्लस उसी केमिकल को आपके फ्रूट या फ्लावर्स के अंदर चला जाता है वही, और वही फ्रूट या वही फ्लावर को हम कंज्यूम कर लेते हैं तो इनडायरेक्टली वो आपकी बॉडी में भी चला जाता है। फिर तो सिर्फ आप कीट मकोड़ से रक्षा नहीं होती है उन केमिकल से, उन केमिकल से आपकी बॉडी डैमेज भी होती है। अब क्या करें, कीट मकोड़ को हमें करना तो पड़ेगा, नहीं करेंगे तो देखो इस तरीके से ये हमारे पर्टिकुलर पौधों को खा जाएँगे, है ना। तो अब क्या करें, तो देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये बोलना शुरू किया कि एक काम करो ना, आप ऐसे केमिकल्स को यूज़ में लाओ जिन केमिकल्स को यूज़ करने से, ठीक है, आपके माइक्रोब तो मर जाएँ बट सॉइल पोल्यूशन भी ना हो। तो ऐसे माइक्रोब, ठीक है, बराबर बराबर, ऐसे माइक्रोब जो क्या करते हैं, आ, मतलब आप लोगों के आ, दूसरे हार्मफुल माइक्रोब्स को मार भी देते हैं, ठीक है, मार भी देते हैं और आपके पोल्यूशन को भी क्रिएट नहीं करते, उन लोगों को हम लोग कहते हैं बायो इंसेक्टिसाइड्स। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, बायो इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ दूसरे इंसेक्ट्स के लिए डेंजर है, हमारे प्लांट के लिए डेंजरस नहीं होते, ठीक है। हम लोगों के प्लांट्स के लिए ये डेंजरस नहीं होते, है ना। तो इसी एक बायो पेस्टिसाइड का आपको एग्जांपल दिया है स्पाइनोसेड, कि इस स्पाइनोसेड से आपके प्लांट को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, लेकिन हाँ उस प्लांट को नुकसान पहुंचाने वाला जो आप लोगों का क्या कहते हैं इंसेक्ट है, वो पर्टिकुलर इंसेक्ट ज़रूर वहाँ पे क्या हो जाएगा, मारा चला जाएगा, ठीक है। बस ख़त्म हो गई कहानी, है ना। अच्छा, और इसी के बारे में और थोड़ी जानकारी अगर हम दें तो यहाँ पर एक जो स्टार्टिंग का पैराग्राफ है, वो स्टार्टिंग के पैराग्राफ के बारे में हम लोग बातचीत कर लेते हैं। स्टार्टिंग का पैराग्राफ हमको ये कहता है कि जब हम लोग खेती की फसल लगाने का जो सबसे हमारा पहला स्टेप होता है बीज को बोना। बीज बोने से पहले आप उस बीज के ऊपर कुछ क्या करो, इन ऑक्यूलेंट्स को स्प्रे कर दो और उसके बाद आप बीज को बो। तो जब आप उन इनऑक्यूलेंट्स, इनऑक्यूलेंट्स का मतलब बेसिकली यही होता है कुछ जमा की हुई चीज़ें। अब वो जमा की हुई चीज़ कुछ भी हो सकती है। फिलहाल हम लोग हमारे बीज के ऊपर माइक्रोब्स को जमा कर रहे हैं और फिर उस बीज को उगा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में जब वो बीज उगेगा तो उस बीज के अंदर वो माइक्रोब आपके क्या होंगे, एंटर हो जाएंगे, जो आपके कुछ नहीं, आपके प्लांट की क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। बस यही सारी बातचीत की है। अब देखो ये तो हो गया एनवायरनमेंट को किस तरीके से उस टाइप के माइक्रोब से, मतलब उस टाइप के पोल्यूशन से बता, बचाया जाए जिसको हम ह्यूमंस कुछ नहीं कर सकते। हम ऑयल स्पिलेज का कुछ नहीं कर सकते, हम प्लास्टिक का कुछ नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन कई ऐसे पोल्यूशन होता है, पोल्यूटेंट होता है जिन्हें हम अपने लेवल पर खुद बिना किसी माइक्रोब की मदद से खुद सॉर्ट आउट कर सकती हैं, जिसका एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है लैंड फिलिंग साइट्स। मतलब घर से जो कचरा जमा होता है, जो कचरे वाली गाड़ी आती है, है ना, उसमें जो ड्राई वेस्ट, वेट वेस्ट अलग-अलग किया जाता है, उसमें से जो वेट वेस्ट होता है जिसको हम लोग कहते हैं डिग्रेडेबल वेस्ट, इसे जाकर एक बड़े से गड्ढे के अंदर डाल दिया जाता है। उस गड़बड़े से गड्ढे का बेसिकली उसे बायोगैस प्लांट कहा जाता है। समय के साथ साथ उसके अंदर जो भी आप लोगों का वेट वेस्ट होता है वो डिकम्पोज होता है। डिकम्पोज होने के वजह से वहाँ पे खाद बन जाती है। खाद को हम लोग निकालते हैं, उसे मार्केट में बेचते हैं और वो खाद आगे के जो किसान लोग हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि इसमें कोई केमिकल तो होता नहीं है और मिट्टी की गुणवत्ता के लिए बहुत ही अच्छी होती है।
और एट द सेम टाइम यहाँ पर आप लोगों का और क्या होता है, यहाँ पर आप लोगों का मीथेन गैस यहाँ पे क्या होती है, प्रोड्यूस होती है। उस मीथेन गैस को यहाँ से बाहर निकाल लिया जाता है और उसे पाइप्स के थ्रू, जो कि आपके यूजुअली गाँव वगैरह में लोगों के घर में बायोगैस का कनेक्शन पाइप होता है, वहाँ से क्या होता है, लोगों के घर में गैस सप्लाई की जाती है ताकि उन्हें चूल्हा जलाना ना पड़े। और मीथेन गैस एकदम क्लीन गैस होती है, जैसे आपके घर में एलपीजी गैस में खाना पकता है वैसे ही मीथेन गैस में भी खाना पकता है। खत्म बात, ठीक है, ये होता है। तो इस पूरी प्रोसेस में हम लोगों को किसी माइक्रोब को डालने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ी। आपके यहाँ जो भी कचरा निकलता है, सब्जी का, भाजी का, खेत का, पत्तियों का, पेड़ों का, का गाय का गोबर, ये सब, वो आप सब डाल दो, अपने आप ये चीज़ें क्या होती हैं, डिकम्पोज होती हैं और डिकम्पोज होकर आप लोगों को क्या देती हैं, आपको प्यारी प्यारी खाद दे देती हैं और एट द सेम टाइम आपको ये क्या दे देती है, मीथेन गैस। तो पेपर में ये क्वेश्चन आपको आ सकता है कि आप ड्रॉ करके दीजिए मॉडर्न लैंडफिल साइट, तो आपको ध्यान रखना है इस पर्टिकुलर चीज़ को, ठीक है। पेपर में आपको क्वेश्चन आ सकता है कि आप इस मॉडर्न लैंडफिल साइट को लेबल करिए, मतलब आपको पूरा का पूरा डायग्राम बना के दिया जाएगा, बस चीज़ें गायब कर दी जाएँगी कि ए कौन है, बी कौन है, सी कौन है, और आपको वहाँ पे क्या करनी पड़ेगी, लेबल करना पड़ेगा। वैसा ही एक और तरीके से कचरे को उपयोग में लाने का जो दूसरा तरीका होता है, वो घरों में भी छोटे-छोटे आप अपने खुद के खाद वाले प्लांट बना सकते हो, छोटे-छोटे ड्रम्स में, मतलब आप अपने घर में खुद खाद बना सकते हो। हाँ, लेकिन उस खाद को फिर यूज़ कहाँ करोगे? अगर आपको खेती वगैरह करने का, बागवानी करने का बहुत शौक है तो आप अपने घर में खुद भी बना सकते हो। अपने खुद के घर के कचड़े को, अपने खुद के घर के ड्राई सॉरी वेट वेस्ट को आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट बातचीत की गई है बायोफ्यूल के बारे में। अच्छा, बायोफ्यूल का ये जो प्रोडक्शन डायग्राम है, आप इसको एक्सपेक्ट करिए, पेपर में आता है, एक्सप्लेन करने को पूछा जाता है, बीच-बीच में से ये लेबलिंग गायब कर दी जाती है और आपको ये लेबलिंग को फिल करना रहता है। So this diagram is very important. इस एंटायर चैप्टर में दो ही डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, एक खुद ये वाला और दूसरा है आप लोगों का वो लैंडफिल साइट वाला। बट द पॉइंट is कि मैडम ये बायोफ्यूल क्या है? फ्यूल तो हमने सुना है, कोल, डीजल, पेट्रोल, सीएनजी, ये बायोफ्यूल क्या है? तो जैसा कि इसका नाम है बायोफ्यूल, इसका मतलब ये आप लोगों का कोई एक ऐसा फ्यूल होगा जो हम लोगों को हमारे नेचर से मिल रहा है। बट मैडम ऑलमोस्ट सारे ही फ्यूल तो हमें नेचर से मिलते हैं, पेट्रोल, डीजल सब नेचर से मिलता है, केरोसिन, कोयला सब नेचर से मिलता है, राइट। फिर बायोफ्यूल में ऐसा क्या खास है? अब देखो, जो फ्यूल अभी करंटली हम लोग यूज़ कर रहे हैं, इन सारे फ्यूल्स की एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज है।
कि ये लोग यार प्लेंटी ऑफ क्वांटिटी में एक ज़माने में थे और अब हम इनको इतना ज़्यादा यूज़ करते आ रहे हैं, पॉल्यूशन मतलब पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, नीड भी बढ़ रही है, तो धीरे धीरे ये जो फ्यूल है समय के साथ साथ ख़त्म होते जा रहे हैं और इनका प्रोडक्शन, इनका मैन्युफैक्चरिंग हमारे हाथों में नहीं है कि चलो दो किलो कोयला आज बना लो, चलो छः किलो पेट्रोल, छः लीटर पेट्रोल बना के रखो, हमारे हाथ में नहीं है। ये सारे फ्यूल्स नेचुरली बनते थे। बताओ, इन्हें कई करोड़ों वर्ष लग जाते थे, कई करोड़ों साल लग जाते थे क्या होने के लिए, प्रोड्यूस होने के लिए, हमारे हाथों में नहीं है। लेकिन जिस स्पीड से आप इनका यूज़ कर रहे हैं, आपको नहीं लगता एक वक्त ऐसा ज़रूर आएगा जब ये फ्यूल आपके ख़त्म हो जाएँगे? फिर तो बायोफ्यूल का मतलब बेसिकली एक ऐसा फ्यूल होता है जो कि रिन्यूएबल सोर्स हो, जिसे हम लोग बहुत ही आसानी से क्या कर सकें, रिन्यू कर सकें, सफिशिएंट अमाउंट में ये एनर्जी प्रोड्यूस कर सके, ईजिली अवेलेबल हो और जा बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में क्या हो आपका मौजूद हो और इस पे हम हमारा फ्यूचर को हम क्या कर सकें, डिपेंड कर सकें। ठीक है, ये होता है बायोफ्यूल। और इसके आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं कि सॉलिड की अगर बात करें तो कोल, काउडंग, क्रॉप का रेसिड्यू, लिक्विड की बात करें वेजिटेबल ऑयल, अल्कोहल, गैशियस की बात करें गोबर गैस, कोल गैस। बट इस एंटायर एग्जाम्पल्स में जो एक एग्जाम्पल दिया है ना कोल, वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। क्यों? क्योंकि एक तरफ बुक में डिफाइन में ये कह रहा है यार कि आप लोगों का बायोफ्यूल एक ऐसा फ्यूल होना चाहिए जिसपे आपका फ्यूचर डिपेंड कर सके। कोल, कोल कहाँ से है यार? कोल को तो करोड़ों वर्ष, करोड़ों सदियां लग जाती हैं बनने में। हाँ, ये कहाँ से आपका प्लेंटी में अवेलेबल, हाँ इजीली अवेलेबल, फ्यूचर पे हम इस पे डिपेंड कर सकते हैं, रिन्यूएबल, ये नहीं है यार, ये एक बायोफ्यूल नहीं है। ठीक है, ये बायोफ्यूल की एक अच्छी डेफिनेशन में ये एक इंसान फिट नहीं बैठता। हाँ, काउडंग फिट बैठता है, काउडंग काउ पे डिपेंड करता है कि काउ कितना रोज चीची करेगा, जितनी करेगी उतनी आप उसको जमा कर सकते हो। फिर जिस हिसाब से पोल्यूशन बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, उस हिसाब से आप लोगों का जो वेट वेस्ट है वो बढ़ेगा। तो उस वेट वेस्ट को अगर हम लोग प्रॉपरली इस तरीके से लैंडफिल साइट्स में जाके अगर जमा करें तो हम लोग गोबर गैस, बायोगैस बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं, उसको यूज़ हम कर सकते हैं, वो हम पे है, हमारे पे डिपेंडेंट है। बट कोल, कोल को हम कैसे गवर्न कर सकते हैं? सो, मुझे देखो पर्टिकुलरली ये एग्जाम्पल कुछ खास पसंद नहीं आया। आ, मेरे हिसाब से तो ये फिट नहीं बैठना चाहिए इस पर्टिकुलर कैटेगरी में, बट क्या कर दिया है बुक में तो बताना पड़ता है, वो मैंने बता दिया। तो इस तरीके से ये जो हमारा चैप्टर है माइक्रोब्स वाला, वो यहाँ पे समाप्त होता है। एक्सरसाइज जैसी भी है पूरी की पूरी रट्टा मारनी है।
नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग पढ़ेंगे वो रहेगा हमारा सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी, जो कि अगेन काफ़ी ज़्यादा प्रवचन वाला चैप्टर है। लॉजिकली तो देखो मैं सही बताऊँ, तुम्हारी साइंस टू की किताब में मुझे कोई चीज़ नहीं लगती। ये साइंस टू की किताब तुम्हारी इस तरीके से बनाई गई है कि ये सारी चीज़ें अगर आप खुद रीड करें, जो कि कायदे से आपको करनी चाहिए। तुम्हें पता है तुम पहली बैच हो जिसको मैं ये चैप्टर्स पढ़ा रही हूँ, तुम वो पहली बैच हो, क्योंकि अभी तक, क्योंकि अभी तक इतनी कमज़ोर बैच मैंने देखी ही नहीं है। सही बताऊँ तो अभी तक मैंने किसी भी बैच में ये चैप्टर्स को मुझे पढ़ाने की नीड ही नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर्स सारे के सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि आप इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो खुद रीडिंग कर, और बल्कि ये करना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपको समझ में तो आए, आप जो पढ़ रहे हो आपको पता भी तो चले कि आपकी खुद की बुद्धि कितनी है। इस पूरे बायोलॉजी का जो आपका साइंस टू का सिलेबस है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, मैं आप मेरी अपनी खुद की ओपिनियन है, मेरे हिसाब से इसमें देखो पढ़ाने लायक सिर्फ आपके यही चैप्टर्स थे, heredity and evolution, life process in organism part one part two, जो कि मैं आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही ये तीनों के तीनों मैंने आपको डन कर दिए थे एकदम स्टार्टिंग में, ठीक है। मतलब जब आपके स्कूलों में भी ये चैप्टर्स नहीं हुए थे तब मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही ये डन कर दिए थे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन एकदम स्टार्टिंग में। एनिमल क्लासिफिकेशन ये हमने दिवाली के वक्त कंप्लीट कर लिया है, है ना, बीच में I think कभी कंप्लीट किया था एग्जैक्टली तो मुझे भी याद नहीं है, बट ये कंप्लीट कर लिया है। Introduction to microbiology, environmental management, towards green energy, cell biology and biotechnology, social health and disaster management, ये मैंने सही बताऊँ मैंने आज तक किसी बैच में ये चैप्टर्स नहीं पढ़ा है, क्योंकि इनमें पढ़ाने की नीड ही नहीं पड़ती है। ऐसे ही आप रीड करोगे ना आपको खुद को समझ में आएंगे कि अच्छा इसमें ये है, इसमें वो है, कुछ भी नहीं है इसमें लॉजिकल। ये जस्ट एक जीके बढ़ाने लायक चैप्टर्स है कि आपके आजू बाजू एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है। ईवीएस सही कहूँ ना तो मैं एक तरीके से ईवीएस और फिजिकल एजुकेशन इन दोनों का मिक्सचर करके दे दिए गए हैं आपको, ये फालतू का सिलेबस बढ़ा के ये चार ये छः चैप्टर्स। अगर तुम सीबीएसई या आईसीएसई की किताबें देखोगे ना उनमें आपको ये चैप्टर्स कभी नहीं मिलेंगे। एक आधी रहता है ये सोर्सेज ऑफ एनर्जी जैसे टाइप के एक आधी, बट आपके सिलेबस में तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः चैप्टर्स अननेसेसरी बर्डन के तौर पर है, अननेसेसरी। हाँ, इन्हें अलग से एक किताब के फॉर्मेट में दिया जा सकता था, जैसे कि ट्वेल्थ बोर्ड्स में होता है एक टॉपिक ईवीएस पचास मार्क का ग्रेडिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग, वो दिया जा सकता था, बट अननेसेसरी साइंस टू का वेटेज बढ़ाने के लिए इसको डाल दिया, ये मुझको पर्सनली ठीक नहीं लगा। अगर उन्हें साइंस टू का चैप्टर्स बढ़ाने ही थे तो कुछ और दे देता, और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे चैप्टर्स है जो आपने अभी तक पढ़े ही नहीं है, वो दे देता, है ना, ताकि आपकी इलेवेंथ की बायोलॉजी का बेस बिल्डअप होता। बट तुम पहली बैच हो जिसमें मैं ये सारे चैप्टर्स पढ़ा रही हूँ, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे ऐसे एंटिक लोग थे जिनका ये था कि नहीं हमको तो समझ ही नहीं आ रहा है इस चैप्टर में है क्या, इसीलिए खैर जो भी हो।
तो अभी हम लोगों के स्टार्टिंग के तीन चैप्टर्स तो देखो ऑलरेडी डन है, बहुत गुजरे ज़माने में डन थे। एनिमल क्लासिफिकेशन भी डन था, इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी ये हमने अभी कंप्लीट कर लिया। हाँ, अब देखो social health and disaster management पे मैं ऑलरेडी पहले ही टिप्पणी कर चुकी हूँ, ये दोनों मैं नहीं पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। ये दोनों कंप्लीटली रट्टा मारने वाले, रीड करके स्वयं समझने वाले चैप्टर्स हैं, या आप अगर आप रीड करेंगे ना आपको समझ में आ जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको इसमें ना समझ में आए। अगर ऐसा कुछ है तो you are free to ask, लेकिन उसके लिए एटलीस्ट आपको वन टाइम खुद स्वयं किताब खोलनी चाहिए, क्योंकि आप ये कर सकते हैं। जो चीज़ आप कर सकते हैं ना वो आपको खुद करनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, वैसे ही अब बचता है एक chapter cell biology and biotechnology. चलो ठीक है, इसमें कुछ भारी भारी भरकम शब्द हैं, हो सकता है इसके मीनिंग आपको नहीं समझ रहे हों, ये मैं बता दूंगी। सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी जिसे हम कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब अगेन आपके दो चैप्टर बचते हैं, एनवायरमेंटल मैनेजमेंट। ये वो चैप्टर है जिसके बारे में हर एक बच्चा बचपन से पढ़ता आता है। एनवायरमेंटल मैनेजमेंट हर एक बच्चा बचपन से पढ़ता आता है। इकोसिस्टम क्या होता है ये ऑलरेडी आपने नौवीं कक्षा में पढ़ा है, है ना। अबायोटिक बायोटिक कंपोनेंट्स कौन से होते हैं आपने ऑलरेडी नौवीं कक्षा में पढ़ा है। फिर उसके अलावा एयर पोल्यूशन क्या होती है, किन किन चीज़ों से वाटर पोल्यूशन होता है, किन किन चीज़ों से सॉइल पोल्यूशन होता है, एनवायरनमेंट को क्यों बचाना चाहिए, कौन सी चीज़ कौन से साल में बनाई गई, चिपकू मूवमेंट कब हुआ, ये फलाना मूवमेंट कब हुआ, कौन सा एक्ट कौन से ईयर में आया। These are just GK knowledge जो आपको खुद पढ़नी चाहिए। अगर आप खुद पढ़ेंगे इससे आपके दो फायदे हैं। पहली तो आपकी इंग्लिश सब्जेक्ट पे कमांड बढ़ेगी, और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि आपको ये पता चलेगा कि अच्छा आप जो पढ़ रहे हैं वो आपको कुछ समझ भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सेक्रेड ग्रूव्स क्या होते हैं, अगर आप रीड करेंगे ना ये सारी चीज़ें आपको खुद समझ में आएंगी, ठीक है। ये वाली यूनियन का फुल फॉर्म क्या है, ये वाली फुल फॉर्म क्या है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन कौन से स्टेट में है, है हॉटस्पॉट डाइवर्सिटी इंडिया में कितने परसेंट है, कितनी सारी चीज़ें एंडेंजर्ड हैं, कितनी स्पीशीज़ रेयर है, किसका क्या एग्जाम्पल है, ये सारी चीज़ें आपकी जीके फैक्ट है। इसमें मैं सही बताऊं मेरे पढ़ाने का कोई भी यूज़ नहीं है, ये आप सारी चीज़ें खुद रीड करके समझ सकते हैं। <coughs> ठीक है। हाँ, उसके बाद हमारा एक और चैप्टर है टूवर्ड ग्रीन एनर्जी, जो कि अगेन सेल्फ रीडिंग वाला चैप्टर है, जो कि मैं सही बता रही हूँ, जब मैं खुद क्लास सेकेंड या थर्ड में थी तब मैंने ये सारी चीज़ें ईवीएस में पढ़ी थी कि पानी का तेज फोर्स होता है, उससे टरबाइन रोटेट करती है, ये सारी चीज़ें, ये सारी की सारी फ्लो डायग्राम आपको याद करना है और कुछ भी नहीं। जस्ट क्या प्रॉब्लम आ सकती है कि जब हम लोग डैम बनाते हैं तो हमको बहुत सारी पॉपुलेशन को रिहेबिलेट करना रहता है, ये करना होता है, वो करना होता है। हाँ, बट ये चैप्टर मैं मानती हूँ कि आपके अदर चैप्टर से थोड़ा सा आपको ऐसा लग सकता है कि कठिन है, तो चलो ठीक है, ये लगे तो मैं एक बार मेरे मुख से एक बार मैं तुमको लगे तो प्रवचन के फॉर्म में सुना दूंगी ताकि तुम्हें आत्म शांति लगे कि हाँ अब समझ में आ गया है। लेकिन मैं सही बताऊँ ना, मैं या दुनिया में आपको कोई भी अगर ये चैप्टर्स नहीं पढ़ाएगा तो भी ये चैप्टर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, आपको समझ में आने ही चाहिए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहे हैं it means आपकी रीडिंग स्किल्स बेटर नहीं है, अच्छी नहीं है और आपको उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो अभी ये जो सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी है, ये वो आखिरी चैप्टर होगा जो मेरे द्वारा इस पर्टिकुलर सिलेबस में पढ़ाया जाएगा। बाकी के चैप्टर्स सही में पढ़ाने लायक नहीं है। मुझे नहीं लगता तुम इतने पोंगू पंडित हो कि ये नहीं समझ पाओगे। इंग्लिश मीडियम स्कूल में बचपन से पढ़ रहे हो, रीडिंग स्किल्स तुम्हारी इतनी बेटर है। और उसके बाद भी फिर मान के चलते हैं, फिर भी अगर मान के चले किसी का कहना रहा कि नहीं मैडम ये चीज़ तो सही में पूरा बाउंसर चली गई है हमारे सर के ऊपर से, ये चैप्टर तो हमें समझ ही नहीं आया। जैसे कि एक ने मुझे मैसेज किया ये चीज़, क्योंकि मैं ऑलरेडी भी बोल चुकी थी बहुत पहले कि ये चैप्टर पढ़ाने लायक चैप्टर्स नहीं है, ये खुद करके रखना। ये मैं हर साल, क्योंकि हर बैच को बोलती हूँ, हर साल हर बैच ऐसे करती हूँ, हर साल हर बैच हंड्रेड में से हंड्रेड स्कोर करती है, ठीक है, हर साल करती है। तुम पहली बैच नहीं हो जिसको मैं ये शब्द बोल रही हूँ, बट तुम में से किसी एक ने मुझे कहा कि नहीं मैडम ये सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी नहीं समझ में आया है कुछ भी, so therefore we are moving toward this chapter. अगर मान के चलते हैं अभी भी कोई ऐसी आत्मा है जो मुझे ये बोल दे कि हनी मैडम इसमें देखिए ये वाले जो चैप्टर है एनवायरमेंटल मैनेजमेंट और टुवर्ड ग्रीन एनर्जी, इनमें से उसको किसी एक चैप्टर में या लेट से किसी दोनों ही चैप्टर में दिक्कत या समस्या है, तो उस पर्सनली उस व्यक्ति के लिए मैं पूरा लगे तो चैप्टर बना दूंगी। बट मेरे according cell biology and biotechnology के बाद तुम साइंस टू के सिलेबस को क्लोज मान सकते हो कि ये कुछ है ही नहीं इसमें बचा हुआ। सोशल हेल्थ डिजास्टर तो वैसे भी कुछ है नहीं करने लायक, लेकिन स्टिल अगर किसी का ऐसा आता है और अगर मान लेते हैं मेरा भी मन करता है तो मैं पहले टुवर्ड्स ग्रीन एनर्जी की तरफ मूव करूँगी। ठीक है, बस यही तुम्हें बताना था। तो कल से हम लोग सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी की तरफ मूव करेंगे। फिलहाल अभी इस डिस्कशन को यहाँ रोकते हैं, इसके आगे की क्लास में हम लोग कल बातचीत कंटिन्यू करेंगे। ठीक है।